Hey guys welcome back to Sartaz sir की क्लास। सो गाइस आज है रविवार और एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आया हूं Sunday comment box doubt class की एक और कमाल की वीडियो। एक बार फिर से मैंने पिक किया है आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स, पढ़ूंगा इन्हें और दूंगा इनके जवाब। और अगर आपके दिल में भी कोई सवाल है, आप उसे पूछना चाहते हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद इसी वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में अपने सवालों को पोस्ट कर दीजिएगा। मैं नेक्स्ट संडे संडे वाली वीडियो बनाने से पहले इसी वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में से आपके सवालों को पिक करूंगा और उनके जवाब दूंगा। और हाँ, अगर आप अपनी प्रोनाउंसिएशन और स्पेलिंग मिस्टेक्स सुधारना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक एक्सक्लूसिव सीरीज बनाई है जो कि मेरे Spotify podcast learn English with Sartaj पर मौजूद है। अभी जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, Spotify एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहां पर मेरे podcast learn English with Sartaj को फॉलो कर लीजिए। और ये जो सीरीज है ये एक्सक्लूसिव है, किसी भी प्लेटफॉर्म पर नहीं है सिवाय मेरे Spotify podcast के, जो कि एकदम फ्री है। तो फिलहाल नोटबुक और पेन लेकर बैठ जाइए, जो चीज काम के लिए उसे नोट कर लेना। पहला कमेंट मैंने पिक किया है आशीष का, लिखते हैं sir what is the difference between ma'am and ma'am and which one is perfect to call teacher. Okay, इन्होंने पूछा है मैम और मैम में क्या फर्क होता है, दोनों की स्पेलिंग इन्होंने अलग अलग लिखी है और पूछते हैं कि इसमें क्या फर्क होता है और एक टीचर को पुकारने के लिए हम इस, इसमें से कौन सा यूज करें। तो देखिए दोनों ही सही है लेकिन दोनों की मीनिंग अलग अलग है। सबसे पहले मैं आपको एम ए एपोस्ट्रोफ, एपोस्ट्रोफ मतलब वो ऊपर वाला जो कॉमा है जो आपने बाद में लिखा है मैम, वो वाली स्पेलिंग बता रहा हूं, एम ए एपोस्ट्रोफ ए एम। तो वो वाला जो मैम है वो सही है टीचर को पुकारने के लिए, क्योंकि वो मैडम का एक शॉर्ट फॉर्म है मैम, और वही हम अपनी लाइफ में बोलते भी हैं, मैम मैं आ जाऊं, मैम मैं आई गो, मैं आई कम इन वगैरह वगैरह। और ये वाला जो एम ए एम है एक्चुअली ये बोला जाता है मम, ना कि मैम, और ये मदर का शॉर्ट फॉर्म है, यानी मदर्स को, माँ को फॉरेन कंट्रीज में शॉर्ट में मम बोलते हैं और वो एम ए एम स्पेल करता है। तो याद रखिएगा दोनों सही हैं लेकिन दोनों का अलग अलग यूज है। आप अपनी टीचर को मैम बोलिए, एम डबल ए एम, और बीच में वो जो एपोस्ट्रोफे है। अगला कमेंट मैंने पिक किया है मूवी फनी फैक्ट का, लिखते हैं sir this last time I am asking you questions, every time you ignore my question, हर हर बार आप मेरा सवाल इग्नोर कर देते हैं। I don't know why but it's true, मुझे नहीं पता क्यों लेकिन ये सच है। नहीं यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बस मेरा ध्यान नहीं गया होगा, मैंने देखा नहीं होगा, बहुत सारे कमेंट्स होते हैं हजारों, तो I am really sorry for that. अच्छा आगे लिखते हैं माय क्वेश्चन, मेरा सवाल है we make him rob again. अच्छा it it's Dhoom three movie dialogue said by Abhishek Bachchan. ये धूम थ्री का एक डायलॉग है जो कि अभिषेक बच्चन ने बोला था। मीनिंग इसका मतलब है हम उससे चोरी चोरी करवाएंगे। ओके बट कंफ्यूजन इन, लेकिन कंफ्यूजन ये है, here make us here make use as causative verb, but what meaning comes to this sentence, हम उससे चोरी कराएं या हम उससे चोरी कराएंगे या हम उससे चोरी करवाते हैं। मैंने फिल्म तो नहीं देखी है लेकिन आपके सिचुएशन में समझ गया। देखिए यहां पर डायलॉग जो है वो है we make him rob again. इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब आपको लग रहा है क्योंकि कंफ्यूज है, आपको लग रहा है कि करवाते हैं क्योंकि ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है, बट ऐसा नहीं है। इसका मतलब होगा हम उससे चोरी कराएंगे, तो आप करवाएंगे या कराएंगे क्यों हुआ भाई, यहां तो विल आना चाहिए था फिर, क्योंकि अगर फ्यूचर की बात हो रही है, ऐसा नहीं है। अगर कोई काम फ्यूचर में होता है तो उसके लिए विल लगाते हैं, लेकिन अगर कोई काम हैबिट बन जाए, बार बार होता है और ऐसा हम कराते हैं उससे और फिर करवाएंगे, तो वो फ्यूचर में नहीं, वो सिंपल प्रेजेंट में ही बनेगा, भले ही वो फ्यूचर की का साउंड कर रहा हो हिंदी में। तो यहां पर इसकी हिंदी होगी हम उससे दोबारा चोरी करवाएंगे। बाकी इसके ऊपर एक बार फिर से कमेंट करना अच्छे से डिटेल में, और कुछ पूछना चाहते हो तो मैं उसका जवाब आपको जरूर दूंगा। अगला सवाल पूछा है हर्ष ने, लिखते हैं hi sartaz sir, hi Harsh. My question, मेरा सवाल है that how can we make this sentence in English, हम इस वाक्य को अंग्रेजी में कैसे बना सकते हैं? मैं चुपके से आ गया। अच्छा ठीक है, मैं चुपके से आ गया, आप इसे इंग्लिश में बोल सकते हैं I came silently, I came मैं आ गया साइलेंटली। आप इसे एक और मजेदार तरीका बताता हूं, आप इसे बना सकते हैं आई केम सारो वॉचे, सारो वॉचे इसका मतलब भी होता है साइलेंटली। एक नया मैंने फ्रेज आपको बताया, गूगल पे भी सर्च करेंगे तो इसका मतलब आपको मिल जाएगा चुपके से, दबे पांव, और बहुत सारे ऐसे फ्रेज भी मौजूद हैं इंटरनेट पे आपको मिल जाएंगे जो चुपके से या दबे पांव के लिए यूज होते हैं। तो आप इन दो तरीकों से इसे बोल सकते हैं। अगला सवाल मैंने पिक किया है संजय का, लिखते हैं what is the difference between bachelor and unmarried. Bachelor और अनमैरिड में क्या फर्क होता है? बहुत बढ़िया सवाल है ये। देखिए दोनों का ही हिंदी में मतलब होता है कुंवारा, जिसकी शादी ना हुई हो, लेकिन बैचलर बोले या अनमैरिड बोले, क्या बोले, मैं आपको बता देता हूं। देखिए जब एक शादी की उम्र होती है बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, अब थोड़ा और आगे बढ़ जाओ, बस इतनी ही, ये सही एज होती है सही मायने में हमारी सोसाइटी के हिसाब से। तो अगर इस उम्र में शादी नहीं हुई है तो उसे तो बैचलर बोलेंगे इंग्लिश में, ही is bachelor, अभी ये बैचलर है, इसकी शादी नहीं हुई है, कुंवारा है। लेकिन अगर वो ओवर एज हो गया, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस और अभी भी उसकी शादी नहीं हुई है, तो उसको बैचलर नहीं कहेंगे। अब हम कहेंगे he is unmarried, he is unmarried, यानी कि इसकी शादी अभी नहीं हुई है या इनकी शादी अभी नहीं हुई है। तो यह फर्क होता है बैचलर और अनमैरिड में। अगला सवाल पूछा है दुनिया भर के फैक्ट ने, लिखते हैं sir which spelling is right, इसमें से कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है, प्रीतम या प्रीतम? ओके, देखिए हिंदी के हिसाब से देखें तो आपको लग रहा होगा ऊपर वाली सही है, डबल ई वाली, क्योंकि बड़ी ई की मात्रा है प्रीतम इस तरह से, और अक्सर आपने नीचे वाली लिखी हुई देखी होगी, बट मैं आपको एक्चुअली बताऊं कि नीचे वाली सही है। आ, होना तो डबल ई चाहिए, लेकिन हिंदी के नामों को लेकर अंग्रेजी में लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं। वो इसलिए भाई क्योंकि हिंदी में जो लॉन्ग वॉवल होता है अंग्रेजी में उसे शॉर्ट करके लिखते हैं, लेकिन ग्रामेटिकली यही तरीका है कि लॉन्ग वॉवल को शॉर्ट करके लिखा जाए तो ही बेहतर है। इसलिए पूजा की जो स्पेलिंग होती है वो पी डबल ओ लोग लिखते हैं, लेकिन बेहतर हो पी यू जे ए लिखा जाए तो, लेकिन गलत नहीं है अगर लिख देंगे पी डबल ओ वो भी ठीक है, अपना अपना स्टाइल है। तो नाम में ग्रामर नहीं चलती है, अगर आप ग्रामेटिकल देखें तो फिर नीचे वाला सही है, और अगर आप ग्रामर नहीं देख रहे हैं, आप अपना हिंदी के हिसाब से लिख रहे हैं तो ऊपर वाला भी सही है, तो गलत कोई नहीं है, लेकिन ग्रामेटिकली जो मैं कहूं वो ज्यादा सही वाला कहूं तो वो नंबर दो वाला इसमें है। अगला सवाल पूछा है what is the difference between clad and cloth. Okay, क्या फर्क है दोनों में? आ, देखिए क्लॉड का मतलब होता है आ, कपड़े पहने हुए, और क्लैड का मतलब होता है ढका हुआ।
अब कपड़े से ढका हुआ, अब कपड़े पहनना तो मतलब प्रॉपर कपड़े पहनना ना, जिसम पर जैसे टी शर्ट पैंट वगैरह वगैरह, तो वो क्लॉथ है। ही ही वाज क्लॉथ, यानी कि वो कपड़े पहने हुए था। और क्लैड का मतलब होता है ढका हुआ। अब वो कपड़े से ढका हुआ भी हो सकता है, कोई सामान भी हो सकता है, तो कोई और चीज भी हो सकती है, जरूरी नहीं है कि कोई इंसान ही हो। तो जो ढका हुआ है उसे क्लैड बोलते हैं। तो ये दोनों में फर्क है। अगला सवाल पूछा है Asif Qureshi at the rate one two three four, आगे भी लिख दो at the rate Gmail dot com जो भी है, चलो खैर। आ, आसिफ क्या लिखते हैं ये? लिखते हैं सर इसको इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करें, मुझे जाने तो दो। ओके, आप मुझे जाने तो, तो दो को इंग्लिश में बोल सकते हैं let me go at once, let me go at once, या फिर आप इसे ऐसे ही बोल सकते हैं do let me go, do let me go, इस तरह से आप इसे बोल सकते हैं। अगला सवाल पूछा है बनवारी ने, लिखते हैं I have a question, नेक्स्ट सवाल है what is the difference between construct and manufacture. Construct और मैन्युफैक्चर में क्या फर्क होता है? देखिए, जब कोई चीज बनती है और उसके पार्ट्स अलग-अलग जगह से लाए जाते हैं तो वहां पर उसे कंस्ट्रक्ट कहते हैं। फॉर एग्जांपल एक बिल्डिंग बन रही है, अब बिल्डिंग में क्या होता है, मटेरियल अलग-अलग जगह से लाया जाता है, या फिर एक पुल बन रहा है तो उस पुल के लिए बने बनाए पार्ट्स लाए जाते हैं, आजकल तो बने बनाए आते हैं, तो वो कंस्ट्रक्शन कहलाता है, कंस्ट्रक्ट कहलाता है, यानी उस चीज को इधर उधर से लाके बनाया जा रहा है। लेकिन कोई फैक्ट्री है, कोई चीज बना रही है, लेकिन उसके पार्ट्स भी वहीं बन रहे हैं, तो उसे मैन्युफैक्चर कहा जाता है। वो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, उसको ए से लेकर जेड तक पूरा तैयार कर रही है, उसकी जो बनावट का जो सामान है, जो कच्चा माल है, वो भी वहीं तैयार हो रहा है, तो उसे मैन्युफैक्चर कहते हैं। ये मैंने कोरा पे एक आर्टिकल पढ़ा था, ये मैं अपने दिल से नहीं बता रहा हूं, जो मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर आपको लगता है कि मैन्युफैक्चर कंस्ट्रक्ट में कुछ और भी फर्क होता है तो आप प्लीज इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए फिलहाल आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं और I am sure कि आपको संडे वाली क्लास बहुत पसंद आई होगी और आपको मजा भी आया होगा, सारे सवालों के जवाब सुनकर आपकी नॉलेज भी बढ़ गई होगी। कोई सवाल है तो फिर देर मत कीजिए, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिए। मिलता हूं आपसे अगले रविवार, अपना ध्यान रखिएगा, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।